अब आइए इस वक्त समझने की ये कोशिश करते हैं कि seema haider ने अब तक जितनी भी बातें कही है उसमें सच्चाई है क्या।
बिल्कुल, अगर seema haider की कहानी की शुरुआत से बात करें तो सबसे पहले नोएडा पुलिस ने सीमा से पूछताछ की, उसको गिरफ्तार किया गया और जो ये कड़ियां हैं एक एक करके जुड़ती चली जाएंगी और आगे हम आपको बताएंगे कि जब मीडिया में वो इंटरव्यू देती है फिर क्या होता है।
देखिए, पूछताछ होती है, उसके बाद सीमा को कोर्ट से जमानत भी मिल गई, जिसके बाद सीमा ने कई मीडिया चैनल्स को मीडिया में इंटरव्यू दिया और उसी दौरान सचिन मीणा से भी ने भी सीमा से जुड़े सवालों का जवाब मीडिया के सामने दिया।
और ठीक यही वक्त था जब दोनों के ऊपर शक गहराता गया और इसमें और क्या हुआ, सचिन मीणा से पूछताछ हुई, उधर पाकिस्तानी जांच एजेंसी भी कुछ ऐसे इंफॉर्मेशन लेकर सामने आ गई कि यहाँ जो ए टी एस है, यूपी ए टी एस, उसके कान खड़े हो गए कि जरूर कुछ बात है और अभी सेफ हाउस में रखी उससे पूछताछ हो रही है।
तो बिल्कुल यूपी ए टी एस ने भी seema haider से कड़ी पूछताछ की और एक एक करके आप इन कड़ियों को अगर जोड़ेंगे किस तरीके से नोएडा पुलिस की पूछताछ होती है और आखिर में अब ये पूछताछ यूपी ए टी एस करती है, जिसके बाद अब seema haider को सेफ हाउस में रखा गया है, seema haider के साथ सचिन को भी रखा गया है। लेकिन अब कई तरह के कनेक्शंस खंगाले जा रहे हैं कि आखिर सीमा सच बोल रही है या फिर साजिश है।
और देखिए, इन सभी पूछताछ में एक बात बहुत कॉमन सामने आई है और वो ये कि seema haider एक जैसा बयान नहीं दे रही, वो अलग अलग बयान दे रही है।
सीमा दो देशों की सीमा को लांघकर हिंदुस्तान तो पहुंच गई। हिंदुस्तान आकर उसने बताया कि कैसे वो सचिन मीना से आज से नहीं पबजी के टाइम से मुलाकात बातें कर रही है और उसे बड़ा अच्छा लगा और वो यहाँ चली आई। लेकिन अभी भी कई बातें ऐसी थी जिस पर जांच होनी जरूरी थी। ए टी एस ने जांच की, पहली नजर में ये प्रेम प्रसंग नजर आया, लेकिन अभी भी सीमा की मुश्किलें कम नहीं हुई क्योंकि वो अवैध तरीके से भारत में दाखिल हुई है। ऐसे में प्रेम प्रसंग से जुड़ा मामला जरूर, लेकिन इस मामले में जरूर सीमा पर केस चलेगा और कार्रवाई होगी और इतनी आसानी से उसे पाकिस्तान डिपोर्ट नहीं किया जाएगा।
तीन दिन की पूछताछ के बाद seema haider को लेकर अभी भी कई ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब का यूपी ए टी एस को इंतजार है। यूपी ए टी एस सीमा और सचिन से पूछताछ कर रही है। इस दौरान कई खुलासे हुए हैं। कई ऐसे राज से पर्दा उठा है जो सीमा खुद में समेटे हुए थी और कई दस्तावेजों में सीमा के इरादों और उसके भारत आने के मकसद के बारे में पता चलता है। सूत्रों के मुताबिक seema haider को पाकिस्तान डिपोर्ट करने की एजेंसियां प्लानिंग कर सकती हैं। इसके पीछे वजह सीमा का अवैध तरीके से भारत आना है।
सूत्रों के मुताबिक seema haider के खिलाफ अब तक की जांच में जासूसी के सबूत तो नहीं मिले हैं, लेकिन seema ghulam haider जिस तरीके से अपने चारों बच्चों के साथ दुबई होते हुए नेपाल के रास्ते भारत में दाखिल हुई थी और बिना परमिशन सचिन मीणा के घर में रही, वो पूरे तरीके से अवैध है। seema haider के पास कोई वैध वीजा नहीं है, ना कोई ऐसा दस्तावेज है जो seema haider को भारत में रहने की इजाजत देता हो। ऐसे में जांच एजेंसियां seema haider और उसके चारों बच्चों को वापस से पाकिस्तान भेजने के विकल्प पर विचार कर सकती हैं। हालांकि इस कार्रवाई से पहले जांच एजेंसियां हर तरीके से अपने संदेह को पुख्ता करने की कोशिश करेंगी। जैसे सीमा के पास मिला अवैध आधार, सीमा के पास मिले छह पासपोर्ट, सीमा के पास मिला टूटा मोबाइल, सीमा के पास मिले सिम, सीमा का दुबई कनेक्शन, सीमा का भारत आने का रूट और सीमा के सर्टिफिकेट में अलग अलग उम्र। क्योंकि ये वो वजह है जिनके बाद seema ghulam haider पर शक की सुई घूमी थी और seema haider A T S की रडार पर आ गई। नेपाल में सीमा और सचिन की मुलाकात हुई थी। दोनों कई दिनों तक नेपाल के होटल में पति पत्नी का रिश्ता बताकर रुके थे और नेपाल में ही दोनों शादी करने का दावा भी कर रहे थे। हमारी टीम ने नेपाल के उस होटल के मालिक से संपर्क किया तो क्या कुछ जानकारी मिली वो भी सुनिए।
शाम को निकलते थे मैडम, अ, दिन भर रूम में रहते थे और सुबह और शाम को थोड़ा वो लोग बाहर निकलते थे। तो अ, ज्यादा से ज्यादा वो लोग बाहर ही खा के आते थे खाना पीना सब। फेक नाम दिया था हमको। वो उस उनको जब हमने न्यूज में दिखा तो उनका नाम सचिन है, हम भी थोड़ा शौक हो गया। और उनका नाम जो हम लोग ने एंट्री किया था यहाँ पर वो डेट में, यहाँ पर और कुछ नाम। अ, शादी तो पशुपतिनाथ मंदिर में शायद अ, हुई थी और ये हमको भी उतना आइडिया नहीं है। मैंने जो वीडियो दिखा था जो उन्होंने अ, सिंदूर डाले थे, वो सिंदूर अ, यहाँ जो हमारा ये अ, रूम का था।
यानी गलत नाम, गलत जानकारी और गलत पते के साथ seema haider और सचिन मीणा नेपाल में कई दिनों तक रुके थे। ए टी एस सूत्रों का दावा है कि टीम ऐसी तमाम सबूतों की तस्दीक करने में लगी है और अगर seema haider जासूसी के आरोपों से बरी हो जाती है तो उसे अवैध तरीके से भारत आने पर डिपोर्ट किया जा सकता है।
seema haider का निकाह पाकिस्तान में हुआ, लेकिन शादी उसने रचाई नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर में। ये हम नहीं कह रहे, ये खुद seema haider ने हमारे कैमरे के सामने कहा था। लेकिन हम जब नेपाल पहुंचे, हम उस पशुपतिनाथ मंदिर पहुंचे, तो हमने तो कुछ और ही सुना। हमारे सहयोगी दीपक बिष्ट की रिपोर्ट आप देखिए जब वो पशुपतिनाथ मंदिर पहुंचे।
ये वो रजिस्टर है, इस रजिस्टर की हम बात कर रहे थे न्यूज़ एटीन इंडिया पर। हम इसको जांचने के लिए हिंदुस्तान से नेपाल में इसलिए आए हैं क्योंकि हमें इस रजिस्टर की असलियत चाहिए थी, क्योंकि ये जो रिकॉर्ड रूम है यहाँ पर अभी जो लोग थे, यहाँ पर जो स्टाफ के लोग थे, उन्होंने यही जानकारी दी क्योंकि कोई भी नहीं बताना चाहता कि वाकई में यहाँ पर क्या ऐसा क्या हुआ था। लेकिन जो स्टाफ था उन्होंने हमें जानकारी दी और ख़ासतौर से न्यूज़ एटीन इंडिया ने ये आपको दिखाया कि इस रजिस्टर में कोई भी नाम नहीं है, seema haider का भी नाम नहीं है, सचिन का भी नाम नहीं है। और जब क्या वो दूसरे नाम से शादी कर सकते हैं, ऐसा जब हमने यहाँ पर पूछा तो ये भी इसकी जाँच चली। हालांकि क्या ए टी एस की टीम यहाँ आई थी? अभी तक नहीं आई है। अच्छा, ए टी एस की टीम भी यहाँ पर नहीं आई।